भैया एक ज़बरदस्त जीत के साथ जो है पाकिस्तान की टीम ने न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी I series का आगाज़ किया है। बाद अपने तूफानी फास्ट बॉलर्स के दम पे ऊपर से जो है न्यूजीलैंड को तोड़ करके रख दिया। इस दुनिया में one of the best bowling lineup, इससे अच्छी बॉलिंग लाइनअप आपको शायद ही कहीं किसी और टीम में दिखलाई दे। इंटरनेशनल विराट कोहली का बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड जो है वो तोड़ दिया है babar azam ने। दोस्तों यंग सैम अयूब, यार यंग सैम अयूब क्या ज़बरदस्त बैटिंग की है, क्या टाइमिंग, क्या स्ट्रोक प्ले, दिल खुश कर दिया साइम अयूब ने। ये लड़का फ्यूचर का स्टार है, बहुत बड़ा स्टार है। इस जब न्यूजीलैंड की टीम उतरी है भैया तो शाहीन शाह अफरीदी और जमान खान तो एकदम लग रहा था कि गोले बरसा रहे हैं। पहले अपने पहले दो ओवर में जितने शाहीन शाह अफरीदी खतरनाक होते हैं दुनिया में केवल एक।
क्या ही गजब का परफॉर्मेंस जो है आज babar azam और उनके जो खिलाड़ी है उन्होंने दिखाया है। मतलब का जिस तरीके से गेंदबाजों ने प्रदर्शन किया है वो क्या प्रदर्शन हुआ है। टीम, कोई भी टीम 160 170 डिफेंड कर सकता है इस पूरी दुनिया में। कोई एक टीम है वो पाकिस्तान है। तो ये पाकिस्तान की बॉलिंग स्ट्रेंथ है इतनी ज्यादा मजबूत। आज क्या ही कप्तानी हुई है babar azam से, जिस जमान खान ने क्या स्पेल फेंका है आज अपना। शाहीन शाह अफरीदी जब अपनी गेंदबाजी से आग उगल रहे हो तो आपको इमाद वसीम की क्या काम है, क्या इसी को कहते हैं टीम परफॉर्मेंस, जिसको बैटिंग सरफेस बोल रहे थे लोग कि यहां पे फट्टा विकेट है, बाउंड्री छोटी है, उसी बाउंड्री छोटी पे जो है आज पाकिस्तान के गेंदबाजों ने इतना ज्यादा कमाल का प्रदर्शन किया है कि चौरानवे सौ रन भी बनाने के लिए न्यूजीलैंड की इस टीम को नहीं दिया था। जबकि सैम अयूब उन्होंने क्या ही आज बल्लेबाजी की है, बेखौफ होकर बल्लेबाजी की और बस थोड़े से चेंजेस करने हैं, पाकिस्तान की टीम जो है अनबीटेबल हो जाएगी। और वैसे भी आपको पता है कि पाकिस्तान ने टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास में सबसे ज्यादा मर्तबा जीत हासिल की है। जिस haris rauf को आप लोग बोल रहे थे टेपिया एंड ऑल की भाई जब से विराट कोहली ने शतक बनाया है इनका फॉर्म खराब हो गया, ये खराब हो गया, इसी haris rauf ने आज चार विकेट आपको दिलाए।
दोस्तों, जैसे कि आपने हाईलाइट्स में देख लिया है कि पाकिस्तान की न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ पहले टी ट्वेंटी मैच में शानदार परफॉर्मेंस पर भारतीय मीडिया का कुछ रद्द-अमल है। कुछ सेकंड के बाद आपको फुल वीडियो की जानिब लेकर चलेंगे। पाकिस्तान ने पहले टी ट्वेंटी मैच में शानदार जीत हासिल करके एक सिफर की बरतरी हासिल कर ली है। शाहीन शाह अफरीदी, साइम अयूब, फ़खर ज़मान और हारिस रऊफ़ ने मिलकर शानदार परफॉर्मेंस दी और एक टीम नज़र आई हमें और ज़बरदस्त परफॉर्मेंस नज़र आई पाकिस्तान की। इस शानदार जीत पर हमसाया मुल्क भारत में क्या कुछ कहा जा रहा है, आइए चलेंगे वीडियो की जानिब। तो जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें।
भैया एक ज़बरदस्त जीत के साथ जो है पाकिस्तान की टीम ने न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी I series का आगाज किया है। बेहतरीन टीम एफर्ट, babar azam और मोहम्मद रिजवान के जल्दी आउट होने के बावजूद पाकिस्तान ने जो है 180 प्लस का टारगेट बनाया और उसके बाद अपने तूफानी फास्ट बॉलर्स के दम पे ऊपर से जो है न्यूजीलैंड को तोड़ करके रख दिया। इस पाकिस्तान ने टॉस जीता और पहले बैटिंग करी और अच्छा फैसला था। देखिए आजकल हम देखते हैं कि टीमें टी ट्वेंटी में टॉस जीतती हैं और पहले फील्डिंग ले लेती है। ये नॉर्म जब कोई कैप्टन बदलता है तो मुझे खुशी होती है और वही कैप्टन ऐसा कर सकता है जिसको अपने बॉलर्स में यकीन होता है। और पाकिस्तान के बॉलर्स तो हैं ही वन ऑफ द बेस्ट, दुनिया में one of the best bowling lineup. इससे अच्छी बॉलिंग लाइनअप आपको शायद ही कहीं किसी और टीम में दिखलाई दे इंटरनेशनल टी ट्वेंटी क्रिकेट में। पाकिस्तानी इनिंग्स का आगाज अच्छा नहीं हुआ था, मोहम्मद रिजवान स्ट्रगल करते हुए दिखे हैं। रिजवान के बाद बाबर भी ज़्यादा नहीं टिके, हालांकि जितनी भी देर उन्होंने बल्लेबाजी की एक विराट कोहली का बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड जो है वो तोड़ दिया है babar azam ने। दो चौके जमाने के साथ ही जो है अब babar azam t20 इंटरनेशनल में विराट से ज़्यादा चौके जमाने वाले बल्लेबाज हो गए हैं। अब दो चौके जमाते ही बाबर ने विराट को पीछे छोड़ दिया है। इस सीरीज में अगर वो बीस चौके ट्वेंटी चौके जमा देते हैं तो सबसे ज़्यादा चौके जमाने का टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में वर्ल्ड रिकॉर्ड बना देंगे। कमेंट यंग सैम अयूब यार, यंग सैम अयूब क्या ज़बरदस्त बैटिंग की है, क्या टाइमिंग, क्या स्ट्रोक प्ले, दिल खुश कर दिया साइम अयूब ने। ये लड़का फ्यूचर का स्टार है, बहुत बड़ा स्टार है। इसने अपना पोटेंशियल बार बार साबित किया है। पहले पीएसएल में साबित किया, अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज भी पहले दो मैच में फ्लॉप रहे थे, लेकिन तीसरे मैच में ज़बरदस्त बैटिंग की थी और आज रन आउट नहीं होते तो हाफ सेंचुरी कहीं जा नहीं रही थी। और जिस तरह की पिच थी, जिस तरह बाद में बैटिंग को असिस्ट कर रही थी पिच, सेंचुरी भी आ सकती थी साइम अयूब की, लेकिन आउट हो गए, अनफॉर्चुनेटली रन आउट हो गए। केवल ट्वेंटी बॉल्स पे फोर्टी सेवन रन की लाजवाब इनिंग खेली है, छह चौके जमाए, दो छक्के जमाए। फखर जमान ने भी अच्छी बैटिंग की, थर्टी फोर बॉल्स में फोर्टी सेवन रन बनाए। मैं देख पा रहा हूँ जमान ने जो है चार चौके और दो छक्के जमाए, लेकिन सैम अयूब आउट हुए और उसके कुछ देर बाद फखर जमान भी आउट हो गए। डोल हुई जाएगी और टीम की नैया डवाडोल हुई भी, लेकिन बाद में इमाद वसीम ने सोलह रन बनाए, फहीम अशरफ ने बाईस रन बनाए और नीचे जो है हारिस रऊफ ने यार पाँच बॉल पे ग्यारह रन, एक चौका एक छक्का, और ये भी बहुत अच्छी इनिंग, छोटी सी लेकिन अच्छी इनिंग थी। और वन एटी टू तक जो है पाकिस्तान बीस ओवर में, बीस ओवर हालांकि नहीं खेल पाया, नाइनटीन पॉइंट फाइव ओवर्स में जो है वन एटी टू रन तक पहुंचने में कामयाब रहा। एडम मिल्न की जबरदस्त कुटाई हुई है यार, चार ओवर में इक्यावन रन कूटे, हालांकि मिल्न ने दो विकेट भी लिए, लेकिन मिल्न की जो कुटाई हुई है ना, मतलब मन को तसल्ली देने वाली कुटाई हुई है आज। जवाब में जब न्यूजीलैंड की टीम उतरी है भैया, तो शाहीन शाह अफरीदी और जमान खान तो एकदम लग रहा था कि गोले बरसा रहे हैं। और जमान खान के जो एक्शन, जमान खान को जो एक्शन है, इसको रीड करना बहुत मुश्किल काम है। और न्यूजीलैंड का जो ओपनर था क्रिस वोज, उसको रीड भी नहीं कर पाया, आउट हो गया, एलबीडब्ल्यू आउट हुआ, एम्पायर ने आउट नहीं दिया था। फिर काफ़ी सलाह मशवरा हुआ है, बाबर ने काफ़ी लोगों से पूछा है, फिर सबने कहा कि भैया ले लो रिव्यू, फिर बाबर ने रिव्यू लिया और आउट देने के बाद बाबर जिस तरह से खुश नजर आए हैं, आपने देखा क्या जबरदस्त खुशी उनके चेहरे पर नजर आ रही थी। और फिर अगले ओवर में विल यंग का डंडा उखाड़ दिया शाहीन खान अफरीदी ने, प्लेड ऑन पर आउट हुए यंग शाहीन शाह अफरीदी। पहले अपने पहले दो ओवर में जितने शाहीन शाह अफरीदी खतरनाक होते हैं, दुनिया में केवल एक बॉलर मुझे लगता है ट्रेंट और शाहीन शाह अफरीदी ने अगर अपने पहले दो ओवर में विकेट ले लिए हैं तो यकीन मानिए कि ज़्यादातर टाइम पे जो है उनकी ही टीम जीतती है, चाहे वो टीम पाकिस्तान की हो चाहे वो टीम लाहौर कलंदर्स की हो। वही विकेट गिर गया, टेरेल मिचेल भी जब आउट हो गया तब मुझे लगने लगा कि भैया अब यहाँ से न्यूजीलैंड की वापसी काफ़ी डिफिकल्ट होगी।
बाद में रन बने, सब कुछ हुआ, लेकिन यहाँ से मैच जो है पाकिस्तान के झोली में ही जाना था। वन जीरो हो गया है, अब टू जीरो की बारी है और आपकी बारी है चैनल को सब्सक्राइब कर देने की। ठोक दीजिए सब्सक्राइब।
यह क्या ही गजब का परफॉर्मेंस जो है आज babar azam और उनके जो खिलाड़ी है उन्होंने दिखाया है। मतलब आज जिस तरीके से गेंदबाजों ने प्रदर्शन किया है वो काबिले तारीफ है। जिनको बता दूं कि आज पूरा का पूरा मैंने मैचेस देखे हैं और इस मैच में क्या प्रदर्शन हुआ है। टीम, कोई भी टीम 160 170 डिफेंड कर सकता है इस पूरी दुनिया में। कोई एक टीम है वो पाकिस्तान है। लाहौर के तीन गेंदबाज आपके हैं, लाहौर कलंदर्स के जमान खान, शाहीन शाह अफरीदी, haris rauf होते हुए, तो ये पाकिस्तान की बॉलिंग स्ट्रेंथ है इतनी ज्यादा मजबूत कि इनके पास हमेशा यह भरोसा रहता है कि हमारे खिलाड़ी जो है मैचेस जिता देंगे। और आज क्या ही कप्तानी हुई है babar azam से, जिस तरीके से 10 ओवर तक था haris rauf को इन्होंने बचा के रखा था, शाहीन के दो ओवर करा दिए थे, उसके बाद दो ओवर जमान खान के करा दिए थे, और जमान खान ने क्या स्पेल फेंका है आज अपना शुरू। जब आपके the eagle Shaheen Shah Afridi जब अपनी गेंदबाजी से आग उगल रहे हो तो आपको इमाद वसीम की क्या काम है, क्या जरूरत है। इफ जिस तरीके से आज कलेक्टिव परफॉर्मेंसेस रहा है, इसी को कहते हैं टीम परफॉर्मेंस। कोई एक खिलाड़ी आपको एक ही मैच जिता सकता है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि सीरीज जीते, आप डोमिनेट करो, तो पूरे के पूरे खिलाड़ियों का प्रदर्शन आपको चाहिए होता है। और आज किसी एक खिलाड़ी ने मैच नहीं जिताया है, बल्कि आज बहुत सारे खिलाड़ियों ने मिलकर मैच जिताया है पाकिस्तान को। और अपने सौवें टी ट्वेंटी मुकाबले में babar azam भले ही बल्ले से फ्लॉप साबित हुए हो, लेकिन कप्तानी उनकी जबरदस्त रही है। आपको याद परफॉर्मेंस रहा है। आप बताओ ना, चौरानवे रन पे जिसको बैटिंग सरफेस बोल रहे थे लोग कि यहां पे फट्टा विकेट है, बाउंड्री छोटी है, उसी बाउंड्री छोटी पे जो है आज पाकिस्तान के गेंदबाजों ने इतना ज्यादा कमाल का प्रदर्शन किया है कि चौरानवे सौ रन भी बनाने के लिए न्यूजीलैंड की इस टीम को नहीं दिया था। जबकि saim ayub, उन्होंने क्या ही आज बल्लेबाजी की है, बेखौफ होकर बल्लेबाजी की, और उसी का नतीजा रहा कि आज पाकिस्तान की टीम जो है शानदार प्रदर्शन किया और जीत हासिल की है। तो वन इकतालीसवीं जीत हासिल की है babar azam ने बतौर कप्तानी में। और एक बार फिर से कप्तानी का जो डिबेट था मेरे ख्याल से वो बंद हो जाना चाहिए, क्योंकि आप भले ही कप्तान नया ढूंढ लेंगे लेकिन babar azam आप जो है नया नहीं ढूंढ पाएंगे। गजब की, और कप्तानी यही होता है, कोई बॉन्ड लीडर होता है तो किसी को बनाया जाता है। यहाँ पे बस थोड़े से चेंजेस करने हैं, पाकिस्तान की टीम जो है अनबीटेबल हो जाएगी। और वैसे भी आपको पता है कि पाकिस्तान ने टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास में सबसे ज्यादा मर्तबा जीत हासिल की है। One of the best T twenty team है, वन ऑफ द बेस्ट नहीं तो सबसे बेस्ट टी ट्वेंटी टीम आप कह सकते हैं, क्योंकि इनका रिकॉर्ड ही इतना ज्यादा अच्छा रहा, इतना शानदार रहा है।